नमस्कार दोस्तों, हाजिर हैं आपके सामने एक बार फिर हरियाणा पंचायत से जुड़े हुए इलेक्शन के मामलों पर फिर से एक, एक नई खबर लेकर के, जिसमें हम आपको बताएँगे कि आज हरियाणा और पंजाब हाई कोर्ट में हुई पंचायत चुनाव से संबंधित याचिका पर सुनवाई के बाद हाई कोर्ट ने क्या कहा है और क्या कितना इंतज़ार अभी और हरियाणा में पंचायत चुनाव के लिए करना पड़ेगा, सरकार का क्या कहना है और विपक्षी जो पार्टियाँ हैं जिन्होंने सरकार के ऊपर इसके लिए केस किया हुआ है उन्होंने क्या कहा है। लेकिन उससे पहले आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप इसे एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें और अगर ये video आपको पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं आज की इस video को। हरियाणा में पंचायती चुनावों के लिए फ़िलहाल इंतज़ार और भी लंबा हो सकता है। हरियाणा और पंजाब हाई कोर्ट में पंचायत चुनाव से संबंधित याचिका पर सुनवाई के लिए अब 11 अक्टूबर 2021 की तारीख निर्धारित कर दी गई है। इस पर आज सुनवाई होनी थी। पंचायत प्रदेश में पंचायती चुनावों की तारीखों को लेकर अभी घोषणा नहीं हुई है, लेकिन विभागों में अब कार्य तेजी से होने लगे हैं। सोनीपत में विभागों के कर्मचारियों, अधिकारियों की सूची मांगी गई है। इससे पहले सभी विभागों के कर्मचारियों और अधिकारियों का डेटा मांगा गया था ताकि चुनाव में ड्यूटी संबंधित पूरी जानकारी सही से अपडेट हो सके। आपको बता दें कि हरियाणा में पंचायती चुनाव में काफ़ी देरी हो चुकी है। सरपंचों का कार्यकाल ख़त्म हो चुका है और सरपंचों का कार्यभाग अब प्रशासकों के हवाले है। पंचायती चुनाव को लेकर पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट में मामला विचाराधीन है। इस मामले में गुरुग्राम के ज़िले के ग्राम जटोला निवासी प्रवीण चौहान व अन्य कई याचिका में पंचायत चुनाव में आरक्षण को चुनौती दी गई है। पिछली सुनवाई के दौरान कोर्ट ने सरकार से कहा था कि वो आरक्षण के लिए नए प्रावधान को निलंबित करके पुराने नियमों पर चुनाव करवा सकती है। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रविशंकर झा पर आधारित डिवीजन बेंच ने कहा कि सरकार ने इस मामले में अंडरटेकिंग दे रखी है और जब तक याचिका पर फैसला नहीं होता तब तक सरकार का निकट भविष्य में चुनाव कराने का कोई इरादा नहीं है। याचिकाकर्ता ने राज्य के पंचायत विभाग द्वारा 15 अप्रैल 2021 को अधिसूचित हरियाणा पंचायती राज द्वितीय संशोधन अधिनियम 2020 को भेदभावपूर्ण और असंवैधानिक बताते हुए निरस्त करने के लिए निर्देश देने की मांग की है। अधिनियम में संशोधन के अनुसार पंचायत राज में सीटों का आठ प्रतिशत बी सी ए श्रेणी के लिए आरक्षित किया जाना है और न्यूनतम सीटें दो से कम नहीं होनी चाहिए, जो एक दूसरे के विपरीत हैं। क्योंकि हरियाणा में आठ प्रतिशत के अनुसार केवल छः ज़िले हैं जहां दो सीटें आरक्षण के लिए निकलती हैं, अन्यथा अठारह ज़िले में केवल एक सीट आरक्षित की जानी है। जबकि सरकार ने पंद्रह अप्रैल 2021 की अधिसूचना के माध्यम से सभी जिलों में बी सी ए श्रेणी के लिए दो सीटें सीटें आरक्षित की हैं, जो कानूनन गलत है। यह अधिनियम में संशोधन जिला परिषद की जनसंख्या 2021 में बीसीए आबादी को दिखाए बिना किया गया है, जबकि बीसीए आबादी को दर्शाने वाला एक अलग कॉलम होना चाहिए ताकि आरक्षण के साथ साथ रोटेशन भी स्पष्ट रूप से देखा जा सके। तो इस video में इतना ही। सरकार को अब अगली तारीख मिल गई है 11 अक्टूबर 2021, जिस पर फिर से सुनवाई होगी और जो कि Punjab and Haryana high court और विपक्षी दलों के साथ साथ सरकार भी कोर्ट में उपस्थित रहेगी। अब देखते हैं अगले मही ग्यारह अक्टूबर को सरकार क्या जवाब दायर करती है और विपक्षी पार्टियां क्या जवाब देती हैं। इसी के साथ इस video में इतना ही। एक बार फिर से आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस video आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें और video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।